अजय स्वावलेकूम वेलकम टू पाक्सान स्टॉपनेटिक अमीद है कि आप तुमाम दोस्त करियर से लोगे और वीकर जो है वह अच्छा गुजरा होगा आज जो है वह हम बात करेंगे कि जुम्मे वले दिन जो है वह मार्केट की ग्रोजिंग जो है वह कैसी रही और मुम् इसके हवाले से हम बात करेंगे यहां पर एक बातब की बताता चलो 10 अज 질문 ढंबर यह यहां आप ने को बात पूछनी हो रापता करना हो यहां हमारी से अगरशिवस जोइन करना चाहते हो तो आप इस नंबर पर यह जो मटसवार थैट तेमीवले दिन किया और जुम्हवले दिन निकाले निकाले तो 489.72। लेकिन चले एक मेरी तरफ मेरी तरफ से वरके 11 पॉART मेरी तरफ से शामिल आ उसको 500 के कैने मार्किट ने पॉइंट से पॉइंट निकाले हैं देखे काफी सारी बाते हो रही थी कोई नियूज आ गई है यह पता नहीं क्या हो गया आपको याद होगा कि जिस दिन हम जुम्रात वने दिन वीडियो में हम डिसकस कर रहे थे तो उस दिन हमने यह थोड़ा सा इस खद्शे का इजहार किया था कि मुम्किना तोर पर मार्किट जो है वो 48,000 से रिवर्सल ले सकती है देखे मेरा जो जाती तोर पर ख्याल था वो यह था यह अगए खर जाएंगे हम इंशाला कैंडल पर भी तो बात करेंगे मेरा चाहता है अगले को दो दिन में मार्किट जो हो 48 तक खली तो झाहें जाएगी लेकिन रातो रात में तो रात दे और ऑन ठीट पर चलिए गए तो फिर रात दो रात में से वापिस आ रही था क्या हूँआ है पिर जब उनका रिवर्सल होता है नीचे की तरफ तो वो भी इतनी तेजी सी होता है कर जाएंगे इन्शालला केंडल पर बात करेंगे बात करते हैं जी के माई 30 की कि इसमें क्या इंपक्ट हुआ माई 30 में से निकले हैं 1100 पॉइंट यह बहुत स्यक्निफिकैंट है कि विए इन्डेक्स पूरी और इस चोटे से इंडेक्स में से 1100 पॉइंट कर निकलना काफी ज्यादा माईडाएं है लहाँए अगर आप के इंडेक्स करते हैं मेरा यह क्याल है कि आपको इस इंडेक्स को पूरी जह नव चोटा सा तो इंडेक्स है यार के अमे थर्टी का इसको वाच करना या इसके मारे में राय काइप करना को इतना बड़ा काम नहीं है तो चार सो कॉम्पनिस को तो आपने वाच नहीं करना तो मेरा ख्याल है कि आपको इसको बारीकी क डिसक्स किया जाए देखेंगे यार इंशालला अला खैर करेंगे चलते हैं देखते हैं कि सरक्ट ब्रेकर की क्या पोजिशन नहीं मार्केट में से तो निकले हैं पॉइंट सो पॉइंट्स लेकिन उसके बावजूद भी माशालला तेरां कॉम्पनी जैसी हैं जो के अपर मैं किसे पाकिस्टान स्टाक मार्केट में फार्मासोटिकल की जितने भी कमपनीज्स अब इसके अपर अपर जाने के लिए इतना ही काफी है कि फार्मा स्विटिकल में सबसे सस्ता शेर स्विटी फार्मा का आगे चलते हैं बाकि इंशालला इसका टेक्निकल तो भी फिलहाल नहीं होगा क्योंकि अभी तो ये लिस्ट हुई है हाँ अलबता इसके फंडामेंटल्स के ओपर थोड़ी सी जो है वो रौशने डालने की सानी हो लोर कैप की बात करें कुछ लोर कैप में है या नहीं है तो लोर कैप में तो सर कुछ नहीं है और आपको पता है मेरा जो फार्मूला है उसके मताबिक अगर मार्केट ऊपर जाए और लोर कैप में कुछ ना हो तो अच्छी बात है और अगर मार्केट नीचे जाए नर 같아ब में कुछ नहोती है बहुत मुरी बांत लगा मतलब १ जो है कि आज फिर जोंके वही चीजें तक्सीम होई थोड़ा सा जाइशा ले ले शिंग ग्रादThe ritual कי键 ka कहता थे तो आज पाल सक्नधार जो सैक्टर सत्क है तो स्टिल आ जो सप्सटार है यह सारे फैरिस्ट है और इंवेस्टमेंट बेंक्स जो है यह दुसरे नबर पर हैं तो सबसे लास्ट में जो है वो फाररमा स्वेटिकल है छोग पॉरे सेक्टर के अंदर एक शेर ऐसा है जो के सिटी फार्मा का है जिसमे अच्छा खासा वालियम लगा है उसके बावजूद भी इसका लास्ट नंबर पे होना ये जाहिर करता है कि मा सवाए एक कॉम्पनी के बाकी पूरे सेक्टर के अंदर किसी में भी ज्यादा अच्छा काम नहीं हुआ और सारा का सारा पैसा जो है वो डाइवर्ड हुआ है सिटी फार्मा के अंदर क्योंकि वो शियर सबसे चोटा है आगे चलते हैं जी और देखते हैं कि काउटन सिंबल्स को भी थोड़ा देखने हैं फिर इन्शाला आगे चलते हैं काउटन सिंबल्स की बात करें तो टीपिल पहले नंबर पर है पेस दूसरे पर और सिटी फार्मा तकरीबन चोटे पांचवे नंबर पर है लेकिन मोर देन टैन मिलियन का वॉलियम जो है इसके अंदर भी लगा है चलते हैं जी आगे और बात करते हैं समरी की कि समरी क्या कहती है समरी जो है वो यह कह रही है कि दो सो तेरा कंपनीज जो है वो डाउनवर्ड में हैं और एक सो त्रीपर अपवर्ड में सबसे पहले बात करेंगे जी आटो मॉबाइल एसेंबलर्स की आटो मॉबाइल एसेंबलर्स में घंदारे दोनों जो है वो उपर और बाकी तक्रीबन सारी की सारी कॉम्पनिस जो है वो नीचे क्योंकि होंडाटलस में अगर 500 रुपे वाले शेर के अंदर सिर्फ 91 पैसे का इजाफा हुआ है तो ये तो ना होने के बराबर हुआ और अलबता साथगार में जो इजाफा है वो बेहतर है 180 रुपे का शेर है और उसमें 1 रुपे का इजाफा है अधर दन देट बाकि सारे के सारे नीचे है देके इसके बारे में मैंने उसने भी एक बात की थी घाड़ियों के कीमतیں कम करने से मामलाद नहीं होते देखे एक चीज अगर सस्पी है फर्ज करें और आपकी मज़मा चलें इसको थोड़ा से डिफरंट कर लगा है एक चीज जो है बाजार में उसकी कीमत थी 10 रुपे और अब जो है एक दम फर्ज करें कि उसकी कीमत जो है वो कम होगे होगी 5 5 रुपे और आपकी जेब में जो है वो है सिर्फ 2 रुपे तो आपकी आपके उपकर इस चीज का क्या इंपक्ट होगा आपके लिए तो वो बिलकुल बेसूद है वो जो भी कुछ हुआ डिसकाउंट हुआ वाटावर कुछ भी हुआ आपके लिए तो कोई फाइदा नहीं फैक्टर यह होता है कि आप लोगों की बाइंग पावर में इजाफा करें यह करेंगे इसके ओपर भी इंशालला कुछ वीडियो इस किसम की यह जो दूसरा चैनल में बना रहा हो ना उसमें इसी किसम की बातें जो है वो भी शामिल हुआ करेंगी कुछ और भी जाती एक्स तो यह तस्वीर का एक रूख है वो दूसरा रूख है यह जो मैं बात कर रहा हूं यह सिर्फ मैं इकनॉमिकली बात कर रहा हूं ऐसे एकनॉमिकल इंडिकेटर और यह देखना कि आया कि इसका अवाम के उपर इंपक्ट गया होगा तो गाड़ियां सबस्ती हैं उन्हें को है और एटलिस में से भी तक्रीमन को दीस चौबीस रुपे निकलने बनते थे इसलिए जब कोई शेर काफी उपर निकल जाए और देन वह अगर वहां से वह रिवर्स करता है नीचे की दरब तो यह को खास इंपॉर्टन नहीं है यह उनके लिए इंपॉर्टन जरूर है ज आर फाकिस सब के सब नीचे आप यह देखे आपके पैल और वेजे देखें़ आप लोगों को याद करवार हूं कि पैल और वेज में जो फरक है वह आहस्ता है और स्क्वीज हो रहा है और वालियूम जो है वह पैल से वेज की तरफ मुनत्किल हो रहा है significant है देखते जाएए यह जिस तरह में कहते हैं देखते जाएए उश्रमाते जाएए यह देखते जाएए और गौरों फिकर कीजिए cement sector की बात करें तो cement के उपर काफी ज्यादा pressure आज नजर आ रहा है देजी खान में से चिराट में से निकले हैं तकरीबल 4 रुपे और डेजी खान में से निकले हैं 2 रुपे देखें यह चिराट जो है यह काफी एरसे से decline का शिकार नजर आ रहा है इसके ओपर थोड़ा सा गौर करना चाहिए मैंने नहीं किया भी लेकिन मैं इसका चार्ड दे स्पोर्ट कर रही है अच्छे चले यहां पर थोड़ी सी बात हो जाए देखें जिस वक्त आप किसी शेर को खरीबते हैं और वो शेर जो है टेकनिकली आपको लगता है कि इसको यहां से bounce back करना चाहिए लेकिन fundamentally जो है उसके अंदर किसी किसम की कोई improvement नहीं है तो वहां से अ जब तक किसी company के fundamentals जो हैं वो उसके टेकनिकल को support ना कर रहे हों तो ऐसे share में से देखाड़ी तो लगाई जा सकती है लेकिन उसमें position नहीं रखी जा सकती है अगर किसी भी share का fundamental उसके टेकनिकल को support ना करे तो उस share से avoid करना ही बेतर है लेकिन अगर आप फिर भी उसके अंदर trade करना चाहें तो उसके अंदर आप बिल्कुल समझ लें कि कोई day trade टाइप चीज या को दो तीन दीन वरी trade कह लें इस तरह का को काम कर सकतें लेकिन आप उसमें positional trade नहीं कर सकतें इसलिए कि सर उसके नीचे कुछ नहीं है तो जब नीचे कुछ नहीं है तो वो किसी भी वक् नीचे आने की वी वज़ाई यही होती है अगर वो टेक्निकली downward में है तो क्या fundamentally जो है इस downward downward जो इसकी move है उसको support कर रहा है यह नहीं अगर support कर रहा तो कुछे बिच हो जाए यह falling knife बनेगा मैं बिलकुल नहीं कह रहा कि यह जराड सीमट ही बनेगा जिस रफ एक example दी है मैं जरूरी है अगर वह support नहीं कर रहा है तो फिर आपको उसमें से इत्याफ्त के साथ trade करना चाहिए आगे चलें जी और lucky सिमट में से भी 20 मेरहले 25 रुपे पड़े थे वह निकल गए है पाइनियर सारी निकल गए है बिचारे chemical sector की बात करें तो बर्जर में से निकले हैं दो आपसले चला गए 62 रुपे के अपर अपर है एंग्रो पॉलिमर केमिकल्स में से निकला है तक्रीबन एक रुपया चलें कोई बात नहीं है लॉटे केमिकल्स में से निकले हैं 24 पैसे और निमर चोड़ दें या यह बहुत बड़ा शेर है और वाल्यूम इसमें बिल्कुर होने के बहुत है और जो चोटा निमर है यह वैसे ही जो है वो मुझे तो अबर प्राइस लगता है इसलिए मैंने इसके बात ही करना चोड़ दी है आगे चलेंगी कमर्शल बैंक्स देखें बैंक्स जो है यह बैंक्स बैंक्स हैं इन के ओपर गोरो फिकर करना चाहिए से कितना ज्यादा डिकलाइन हो सकता है मेरा नहीं कि कुछ ज्यादा इसमें आपको डाउनवर्ड मुव मजीद नजर आ सकती है जो होना था इसके साथ वो तक्रीबन तक्रीबन हो चुका है अंजिनरिंग सेक्टर की बात करें तो देखना पड़ेगा कि 200 स्टील कहां पर है कोई बात कही थी कि 40 से नीचे जाए तो पकड़ना आगे चलें पर्टिलाइजर सेक्टर सारा के सारा ही लाल है लेकिन देखना यह होगा कि FFPL में से क्या निकला है 36 पैसे और पात्मा में से निकले हैं 15 पैसे यह दो शेयर जो हैं यह तूब कि छोटे हैं इस पूरे के हो क्योंकि देखिए जो चुटा शेयर होता है उसके दर वॉल्यूम भी बास वकात अच्छा लगता है और वह आपको गेन भी अच्छा दे जाता है अगर आपने इसको टेक्निकली अच्छा जो है वो एनलाइज किया हो बात करें तो फूड के हलाद बहुत बहुत हैं यह यह याद होगा आपको याद होगा याद होगा मैंने तो अपने दोस्तों से जो मेरे साथ काम करते हैं उनको मैंने जो है मैसिज किया वाइस मैसिज किया था पूरी तफिल के साथ यार आपका शेर अगर प्रॉफिट में है और आपके पास अगर या बिल्कुल समझ लेंगे शेर आपने नीचे करीदा है और वह इंप्रॉव्मेंट के बाद अपने बाइंग लेवल पर वापिस चला गया है तो से एक्जिट लेने की खोशिश की जिएगा ताकि जिस सक्क्त मार्केट नीची आए तो हम उसमें बाइंग कर सकें आप जूकर मार्केट में से 500 निकले हैं और जिस तरह से 500 निकले हैं शायद इसका इंपक्ट हमें मंडे वले दिन भी नदर आए हम लोग फिर बाइंग करन लेकिन मार्केट बाहराल 48,000 तक पहुंची थी तो उस दिन भी मैंने एक बात यह कही थी कि बीजी एल जो है यह सरह हमारे लिस्ट में नहीं है इसके उपर हम बिल्कुल गौर नहीं कर रहे हैं हाँ अलबता इसके लावा जो बाकी शेर्स हैं उनको देखा जा सकता है कि वो किसी बाइंग लावल पर हैं या नहीं कि बीजी एल तो बिल्कुली डबल हो गया ना यार 8 रुपे से शेर उठा है 16 रुपे का हो गया अब यहां पर इसकी बाइंग कम असकम मेरे लिहासे तो नहीं बनती क्योंकि इसके मैंने कम असकम इस शेर के मैंने फंडामेंटल हैं 28 पैसे मज़े की बाद है इस यह जो तो तीन सेक्टर्स है जो जो दोस्त अबाब मेरे साथ रेग्लर काम करते हैं उनको पता होगा कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जिसमें इन्वेस्टमेंट बैंक्स हो गया इसके लावा शूगर का सेक्टर हो गया मुदार्बास का सेक्टर हो गया यह तीन सेक्टर ऐसे हैं जिसमें मैं कुछ ज्यादा काम पहले नहीं कर रहा था लेकिन अब मैंने जो है तो खरीबन स्टॉक मार्किट के जो तमाम के तमाम सेक्टर्स हैं उनके ओपर थोड़ा सा फर्दन फर्दन काम करना शुरू किया है तो एक दो दिन पहले जो क्योंकि अब मेरा यह प्रोग्राम है और मैं कुछ यह चीज जो है लोगों ज्यारा थोड़ा सी ज्यादा मेहनत करने के मूड में हूं स्टॉक मार्किट के तमाम जो सेक्टर्स हैं जो पर नजर रखी जाए हैं फड़ा मुश्किल काम है लेकिन मेरा कहला रखी जानी चाहि टीपिल बगरा जो है यह वैसी मेरी नदर में ऑवर प्राइस्ट हैं मदार्बाद को भी छोड़ दें क्योंकि मुदार्बा है यूनिक है मदार्बा था मेरे पास तो आपको याद होगा कि मैंने कहा था भई मैंने तो इसको 339 पे दिया है बेच तो ठीक है वह एक्सपेरि आपको अपर रहे थे जुम्हेरा तो इस दिन भी हमने यही बात की थी कि यार यह भारी बरकम सेक्टर है जिस वक्त यह चलता है तो मार्किट को यह उठा देता है तो आज यह निच्छे है तो मार्किट के ओपर भी इसका इंपक्ट है और यह दोनों सेक्टर पूरे के गौर्ब करना चाहिए इसके लाव पीएसो है पीएसो भी इदनी बुरी प्राइस पर नहीं है बस ठीक है दो ही काफी पेपर अंड बोर्ड की बात करें तो सबसे ज्यादा जो डिकलाइन नजर आ रहा है इसमें है वो पैकेजिस में है बड़ा शेर है डिवाइड ही करना चा नहीं आता फार्मा स्वेटिकल की बात करें तो सबसे ज्यादा जो है आज सिटी फार्मा के अंदर वालियम भी लगा अपर कैब भी हुआ और सबसे चोटा शेर इस वक्त यही है आप भी इसके बारे में गौर फरमाईएगा बाकि एजी बी से दूर रहिए और सेरल जो है इसमें से चार उपे निकले है इसको देखते हैं जी यह लीचे कहां तक जाता है इंशालों पावर डिस्ट्रिबिशन की बात करें तो पाक जिन पावन में से आट पैसे निकले हैं निशाद पावर जो है वो चार पैसे उपर रहा निशाद चुनिया में से बीस पैसे निकले हैं देखे के बारे में उस दिन मैं यह बात कर रहा था कि एक्स होने से एक दिन पहले इसका अपना थोड़ा सा जाइजा ले लिया करें कि जब आप उसका खुरा हैं के जब आपनकी अगले दिन तो चार ओपे पांुड़े सस्ता हो unions की स्टाटिजी यह होती आ आपको की मिसाल ले लेते हैं का आपने उसके शेयर को खरीदने है एक हजार अब स्ट्राटिजी क्या होगी च्ट्राटिजी ये होगी कि आप उसके शेयर आट सो एक्स होने से पहले और 200 शेर आप ख्रीदेंगे एक्स होने के फॉरण बाद अब इसका फाइदा क्या हो देखने को तो आपको 800 शेर्स का डिविडेंट मिलेगा लेकिन अगले दिन जब वो डाउन पे जाएगा पांच रुपे तो सर्व जो 200 शेर आप ख्रीदेंगे वो भी तो आपको कम होके नीची आ जाएगी एक चीज और दूसरी चीज यह होगी चुकि उसमें से पांच रुपे निकले होंगे और जब वो अगले दिन खुलेगा तो वो 45 रुपे वाला शेर जो पांच रुपे का डिविडेंट दे रहा है सर्व एक डेड़ रुपया उपर जाएगा ज यह पूछने की कोशिश किक हरें कि बर अब तक जतने भी सवाल यह हैं मैंने काफी बीडिया आती है उसमें से ज्या इतने चीजीजे होती है जहेए ह। इतने पर बेचना कितने पर है या कुछ सीखने से काने की तरफ भी आएं मैंने काफी अर्सा हो गया कहने चोड़ दी है क्योंकि लोगों का दिली नहीं करता को अच्छी चीज़ पूचने को आगे चलते हैं प्रिफाइर इसको भी छोड़ें जी आप जी इसी खुशी में यह क्या है जी टेकनोलोजी और किम्यूनिकेशन की बात करें वैंसियों नीचे नेट सोल का वह पर लॉक लगा था वह नीचे की तरफ लॉक लग गया पाकिस्तान टैली के टैली कम्यूनिकेशन नहीं सर दस कि में इसे भी पांच रुपे निकले हैं यह चोड़ दें प्रांसपोर्ट को भी छोड़ें अगे चलते हैं और बात करते हैं कैंडल की लास्ट ताम जब हमने इसको डिसकस किया था उस दिद तो हमने यह बात की थी कि जी ममकिना तोर पर हमें जो चीज नजर आ रही है वह ये है कि मार्किर जो है ये इसका 48,000 का लेवल है। मार्किर यहां तक हमें जाती हुई नजर आ रही है। अगर यहां तक जाती है तो वहां तक वहां से इसके रिवर्सल के चांसि को सकते हैं। बारहाल हम यह तो नहीं कहें जी के हमारी कहने की वज़ा से ऐसा हुआ बस एक चीज़ हमें थी को थोड़ा सा हमें इस चीज़ का अंदाज़ा था उसके मताबक रिजल्ट आया क्योंकि मैं हमेशा आपसे एक बात कहता हूं कि यह स्टॉक मारकेट जो है यह को जादू की छड़ी नहीं है यहां यह को मैथेमेटिक्स की किताब नहीं है जिसमें हमेशा दो जमा दो चार ही होते हैं इसमें sentiment होता है, इसमें economical situation होती है, इसमें economical indicators होते हैं, इसमें जो आपका peace है, जो मुलक की सूर्थ हाल है, law and order की situation है, हर चीज़ को आपको factor in करना पड़ता है, यहां तक कि आपको weather की condition को भी factor in करना पड़ता है, यह weather condition क्या चाल रही है, पाकिस्तान जैसे मुलक के इंदर stocks को analyze करने के लिए, तो यह सिर्फ किसी एक बन्याद पर decision नहीं होता, इस वक्त जो market की situation है, market ने जहां से bounce back लिया था, वो तकरेपन 47,000 का level था, तो अब भी जो situation है, वो भी फिलहाल 47,000 तक तक जाती हुई नजर आ रही है, लेकिन उससे नीचे जाती हुई नजर नहीं आ तेके market की इतनी move के बावजूद भी, अगर आप मुझसे ये पूछें, कि in the long run जो है, क्या market का trend जो है, वो positive है या negative है, तो sir, मेरा आज भी जबाब होई है, negative है, जब तक market एक certain level से उपर नहीं जाती, तब तक market का जो sentiment है, वो positive नहीं हो सकता, हाँ, जिस तना से ये 800 point की candle ब बताई रहते हैं, देखें, ये था वो level जिसके बारे में हमने, 48,000 का level था, जिसके बारे में हमने बात की थे, अब एक candle बनी, अगले दिन अच्छी खासी strong candle बनी, और उसने इस level के, बिल पुल साथ जाके जो है आपको closing दे दी, अब अगर अगले दिन जो है, वो market के अंद पॉजिटिव हो चुका है, फिर भी यही कहा जाएगा, कि market is going to positive, आने के chances है, लेकिन अगर market जो है, वो 47,700 के उपर चलती है, यहां पर candle देती है, 48,700 के उपर, तो चुके वो अपने इस previous high को break करती है, फिर कहीं जाके market का जो trend हो पॉजिटिव होगा, बाफ कीजिएगा, नेगेटिविटी को in the long run और positivity को in the long run, वो आप जरूर understand करने की कोशिश करें, बिल्कुल उसी तरह से जो लोग regularly watch करते हैं, आपको याद होगा, कि जिस वक्त market जो है, वो अपनी इस move पर थी, और यहां से market ने downward लिया था, 44,000 से फिर 45,000 तक गही थी, तो यहां पर भी मैंन यही अलफाज कहे थे, कि अगर in the long run अगर आप मुझसे पूछें कि क्या market का trend negative है, तो मैंने क्या कहा था, नो, market का trend जो है, वो positive है, तो जो trend होता है, बिसिकली वो दो या चार या पांच दिन की candles को देख कर नहीं बनता, बलके वो उसकी previous history को देख कर बनता है, कि आया कि य यह बात चली कहां से थी, यह candle जो है, यह जो trend है, यह चला कहां से था, तो जब तक वो trend को वो cross नहीं करता, तो उस वक तक उसका trend हम change नहीं कह सकते, तिल्कुल आप यह समलीजे कि अगर एक गाड़ी जो है, वो 100 की speed से नीचे आती है, और वो चली जाती है 50 तक, और 50 से अपर नहीं जाएगी, हम उसको यह नहीं कह सकते कि इसने previous high को इसने break कर लिए, इसलिए यह trend की बाते हैं, long term की बाते हैं, बहुत कुछ है इसके अंदर, इन्शाला सवाल पूछा करें, कुछ हमारे दमाग भी चोटे हैं, जो चीज हमारे चोटे चोटे दमागों में आती ह हैं, बयान कर देते हैं, आप माशाला समझदार लोग हैं कुछ सवाल किया करें, ताके हमारे भी knowledge के अंदर जो है वो इजाफा हो, बस यह राज के लिए सिर्फ इतना ही खुश रहें, बातें तो बहुत सारी हैं, चीजों को समझा करें, तोड़ा सा उसके अपर गोरों फि किसी के साथ भी अगर आप काम करें या आप गंसर डैंसे सर्विस ले रहे हैं, तो आखें बंद करके उसकी बात के ओपर रिलाए ना किया करें, चाहे वो आप फ्री के अंदर बात कर रहे हो, या आप फीस दे के मशवरा कर रहे हैं, जो वो बात कहे उसको आप भी अपनी आप तो सोटी पर परखने की कोशिश किया करें कि क्या या यार बाकितрь ने ने जो बात की है, क्या वो लॉजिकल है, उसके अंदर वजन है, फिर जा कि आप उसके ओपर रिसीजिन लिया करें, कि या पैसा आपका है, मेरे पास लोग काम करते हैं, मेरे साथ जो है वो मुझे ये कहता है कि जी सर आपने मुझे ये शेयर एकमेंट तो किया था लेकिन मेरा दिल नहीं माना मैंने नहीं करिद तो मैं बड़ा खुश होता हूं मैंने कभी भी उनसे ये नहीं कहा कि लो जी मैंने आपसे कहा था बेची आपने बेचा नहीं कोई बात नहीं से ही आप आगे चलते हैं experience से ही सीखते हैं तो बस जी आज लिए सिर्फ इतना ही नया चैनल इंशालला जो है वो जल्द बन रहा है तो उसमें बहुत सारी बाते हुआ करेंगी क्योंकि यह जिस्ट only for the stock market है तो वो थोड़ा सा different होगा तो उसमें भी मश्वरा दिया कीजिए कि किस किसम की बातें जाहिए और कौन कौन से चीज़ेंस में शामिल होनी चाहिए उसमें इंशालला काफी चीज़ें different होगी वो आगे चलके आपके साथ भी शेयर करेंगे आपके बाते हैं